ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको सोमवार का उपाय बताने वाला हूँ। इस बार सोमवार को तीन महायोग बन रहे हैं। आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। तीन ऐसे महायोग जो काफ़ी सालों के बाद में बनते हैं। अगर आपको पुत्र चाहिए, धन चाहिए, तो इस दिन जो उपाय मैं बताने वाला हूँ वह जरूर करें। साथ ही भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। आने वाला समय इन राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। सोमवार के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा का बड़ा महत्व होता है। उसमें भी अगर भगवान शिव वाले के दिन यानी सोमवार के दिन gauri tratiya का दिन पड़ जाए, यानी माता पार्वती का दिन भी पड़ जाए। gauri tratiya वाले दिन क्या हुआ था? इस दिन माता पार्वती का विवाह हुआ था भगवान शिव से। दक्ष प्रजापति की जो पुत्री थी उनका एक नाम गौरी भी था, माता सती का गौरी भी था। तो भगवान शिव की उन्होंने तपस्या की और भगवान ने प्रसन्न होकर के उनको वरदान दिया और इस दिन विवाह हुआ था माघ मास के महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को। तो बड़ा महत्व है, सुहागन महिलाओं का बहुत बड़ा दिन होता है ये। साथ ही कुंवारी कन्याएं भी ये व्रत रख सकती हैं। सबसे पहला उपाय, गाय के दूध में, गाय के दूध में आपको शहद डाल करके ध्यान देना है, गाय के दूध में शहद डाल करके भगवान शिव का अभिषेक करना है। पंचामृत भी आप बना सकते हैं और इन दो चीज़ों का अभिषेक भी कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए। उसके बाद में ग्यारह आग के पत्ते, ग्यारह बेलपत्र के पत्ते और साथ ही आपको बीच में समी पत्र भी बांध देने हैं। तो इकतीस पत्ते टोटल मिलाकर के आपको कर, तैयार कर लेने हैं और प्रत्येक पत्ते पर ओम नमः शिवाय लिखना है और यह पत्तों की माला बना करके भगवान शिव को समर्पित कर देनी है। जितने आपने पत्ते चढ़ाए उतने ही चावल के दाने, उतने ही गेहूं के दाने भगवान शिव को समर्पित करने। एक धतूरा भी भगवान शिव को चढ़ाएं और जितने बेलपत्र के पत्ते यानी इकतीस, इक्कीस जितने भी आप चढ़ा रहे हैं वो अपने हिसाब से चढ़ा लें, उतने ही बेर के फल भगवान शिव को चढ़ाने हैं। माता पार्वती को महिलाओं को श्रृंगार चढ़ाना है, चुंदरी उड़ानी है और माता पार्वती और भगवान शिव के सामने चौमुखी आटे का दीपक जलाना है। उस दीपक में दो लौंग डाल देनी है। उसके बाद भगवान के सामने अपनी प्रार्थना बोलते हुए ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें और इस दिन की कथा जरूर श्रवण करें। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाले हैं। माता पार्वती को चढ़ा हुआ श्रृंगार महिलाएं जरूर लेकर के आएं। भगवान के सामने चढ़े हुए फल ला करके जरूर खाएं, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी।